नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Word में कैसे बिल Invoice बनाते हैं उसका पूरा प्रोसेस step by step दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे देखिए मैंने ऑलरेडी एक बिल का फॉर्मेट यहाँ पे बना के रखा है। सबसे पहले मैंने ऊपर कंपनी का नाम एंड एड्रेस लिखा है, फिर नीचे Invoice और यहाँ पे देखिए एक फॉर्मेट यहाँ पे डिज़ाइन किया हुआ है। तो बिल्कुल ऐसा ही एक Invoice मैं Microsoft Word में आपको डिज़ाइन करके दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे सर्च में जाके क्लिक करूँगा और क्लिक करके यहाँ पे लिखूंगा विन वर्ड और लिखने के साथ ही ऊपर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस Word आपको दिखाएगा। जस्ट उसमें एक बार आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही Microsoft ऑफिस Word जो है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले हम टॉप पोर्शन का काम करेंगे। इसके लिए हम जाएंगे इंसर्ट टैब और वहाँ से जाएंगे शेप और शेप से राउंडेड रेक्टेंगल जो शेप है इसको सिलेक्ट करेंगे और एकदम टॉप पोर्शन में इसको ड्रॉ करेंगे। अब मैं इस टेक्स्ट बॉक्स के अंदर टेक्स्ट ऐड करूंगा। इसके लिए टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से देखिए ऐड टेक्स्ट नाम का ऑप्शन आपको मिलेगा और ऐड टेक्स्ट में क्लिक करने के साथ ही कर्सर देखिए अंदर यहाँ पे ब्लिंकिंग कर रहा है। अभी इसका एक फॉर्मेट यहाँ पे लेंगे तो फॉर्मेट टैब में जाएंगे और यहाँ से मोर बटन से आप कोई भी शेप का फॉर्मेट यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो इसका और विड्थ को थोड़ा चेंज कर लेंगे, विड्थ को थोड़ा कम करेंगे तो देखने में अच्छा लगेगा। तो ये अप्लाई हो गया। अभी टेक्स्ट का जो अलाइनमेंट है इसको चेंज करेंगे। होम टैब में जाएंगे और सेंटर में जाके क्लिक करेंगे तो ये अलाइनमेंट जो है वो सेंटर हो जाएगा। और यहाँ पे हम कंपनी का नाम यहाँ पे टाइप करेंगे। ये मैंने यहाँ पे कंपनी का नाम टाइप किया। फिर नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद कंपनी का एड्रेस टाइप करेंगे। तो ये हो गया एड्रेस टाइप। फिर नीचे आएंगे, मोबाइल नंबर टाइप करेंगे। ये हो गया। अभी यहाँ पे ये जो कंपनी का नाम है इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इसका फॉन्ट, फॉन्ट स्टाइल को थोड़ा चेंज करेंगे। ये मैंने यहाँ पे टेक्स्ट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से एक फॉन्ट स्टाइल ले लेंगे। आप कोई भी फॉन्ट स्टाइल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो आपके हिसाब से। यहाँ से साइज़ को थोड़ा इंक्रीज़ करेंगे तो देखने में अच्छा लगेगा। अब इसका एक फॉन्ट कलर अप्लाई करेंगे। यहाँ से कलर बटन से, टेक्स्ट कलर बटन से एक कलर मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया। सेम प्रोसेस फॉलो करके नीचे एड्रेस और मोबाइल नंबर का भी चेंज करेंगे। सबसे पहले फॉन्ट और यहाँ से फॉन्ट कलर, ये देखिए अप्लाई हो गया। यहाँ पे देखिए मेरा बिल का जो हेडिंग पोर्शन है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अभी हम नीचे वाले पोर्शन में आएंगे। यहाँ पे कर्सर को सेट करेंगे। सेट करने के बाद सेंटर में आएंगे। होम टैब से यहाँ पे सेंटर अलाइनमेंट में क्लिक करेंगे। करने के साथ ही कर्सर यहाँ पे सेंटर में आएगा। फिर यहाँ पे आपको Invoice टाइप करना है, Invoice. फिर एक बार एंटर करेंगे और नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद लेफ्ट अलाइनमेंट में क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे Invoice नंबर, Invoice नंबर। फिर देंगे एक कोलन और यहाँ पे कुछ ब्लैंक स्पेस छोड़ेंगे। आप यहाँ पे अंडरस्कोर या फिर डॉट यूज़ कर सकते हो। फिर यहाँ पे लिखेंगे डेट, और यहाँ पे भी कुछ ब्लैंक जगह छोड़ेंगे, लेकिन यहाँ पे हम एक स्लैश यूज़ करेंगे, फ्रंट स्लैश, ठीक है, डेट के लिए, फिर मंथ के लिए और यहाँ पे ईयर के लिए। फिर डेट के पहले कर्सर को सेट करके थोड़ा टैब प्रेस करेंगे या फिर आप स्पेस देकर भी इसको एडजस्ट कर सकते हो। अब एंटर प्रेस करके एक बार नीचे आएंगे और यहाँ पे लिखेंगे नेम। टाइप करने के बाद यहाँ पे कुछ ब्लैंक स्पेस छोड़ेंगे, आप यहाँ पे डॉट या फिर अंडरस्कोर यूज़ कर सकते हो। फिर सेम प्रोसेस फॉलो करके यहाँ पे लिखेंगे एड्रेस और यहाँ पे भी कुछ स्पेस छोड़ेंगे एड्रेस टाइप करने के लिए। एड्रेस के बाद फिर यहाँ पे हम लिखेंगे मोबाइल नंबर और कुछ यहाँ पे स्पेस छोड़ेंगे जहाँ पे हम कस्टमर का मोबाइल नंबर ऐड करेंगे। अब मैं नीचे यहाँ पे एक स्ट्रक्चर मतलब कि टेबल यहाँ पे ऐड करूँगा जहाँ पे रहेगा serial number, description, quantity, rate and amount नाम का पांच कॉलम। इसके लिए हम जाएंगे इंसर्ट टैब और इंसर्ट टैब से यहाँ पे देखिए टेबल नाम का ऑप्शन है जहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे पांच कॉलम ले लिया और यहाँ पे मैंने चार रो को सिलेक्ट किया है। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे टेबल देखिए ऐड हो गया है। अब मैं यहाँ पे टेबल में सारे बिल का जो फॉर्मेट है वो यहाँ पे डिज़ाइन करूँगा। तो सबसे पहले मैं लिखूँगा एस एल नंबर, फिर डिस्क्रिप्शन और उसके बाद मैं लिखूँगा क्वांटिटी, फिर रेट और लास्ट में मैं लिखूँगा अमाउंट। और यहाँ पे टाइप कंप्लीट होने के बाद आपका जो टेबल है इसको आपको एडजस्ट कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए जो नीचे मतलब बीच वाला जो रो है यहाँ पे हम आइटम क्वांटिटी का नाम लिखेंगे, तो इसको हमको थोड़ा ज़्यादा बड़ा करना है ये वाला सेल को, ठीक है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसको एडजस्ट किया। अब मैं यहाँ पे थर्ड रो में पहला जो तीन सेल है इनको सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद लेआउट टैब में जाऊँगा और लेआउट टैब में जाने के बाद यहाँ पे देखिए मर्ज सेल नाम का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे क्लिक करने के साथ ही वो तीन सेल देखिए यहाँ पे मर्ज हो गया है। और यहाँ पे मैं लिखूँगा टोटल, मतलब कि जो अमाउंट का जो टोटल है वो उसके राइट साइड के सेल में आएगा। फिर मैं यहाँ पे नीचे सारे सेल को सिलेक्ट करूँगा और इनको यहाँ पे मर्ज करूँगा। इसके लिए हम जाएंगे लेआउट टैब और यहाँ से मर्ज सेल में जाके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही देखिए यहाँ पे वो सेल सारे मर्ज हो गए हैं। और यहाँ पे हमको टाइप करना है रुपीज़ इन वर्ड। फिर यहाँ पे नीचे कर्सर को सेट करेंगे और एक बार एंटर करके यहाँ पे लिखेंगे टर्म्स एंड कंडीशन और नीचे यहाँ पे बुलेट स्टाइल अप्लाई करेंगे। इसके लिए हम जाएंगे होम टैब और होम टैब से ऊपर यहाँ पे बुलेट स्टाइल ऑप्शन आपको मिलेगा जो कि पैराग्राफ ग्रुप के अंदर है। यहाँ से क्लिक करने के बाद कोई भी बुलेट स्टाइल आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आपको दो या फिर तीन जगह रखना होगा जहाँ पे आप टर्म्स एंड कंडीशन लिख सकते हैं, ठीक है। अभी हम राइट साइड में आएंगे, राइट अलाइनमेंट में क्लिक करके और यहाँ पे लिखेंगे सिग्नेचर।
और इसके ऊपर एक लाइन अभी ऐड करेंगे। इसके लिए हम जाएंगे इंसर्ट टैब और वहाँ से हम क्लिक करेंगे शेप में और यहाँ पे देखिए लाइन ऑप्शन आपको मिलेगा, जस्ट क्लिक करना है और ये लाइन को हम सिग्नेचर के ऊपर से ड्रॉ करेंगे। आप यहाँ पे शिफ्ट की प्रेस करके रखिए तो आपका लाइन का जो शेप है वो एकदम स्ट्रेट होगा। फिर यहाँ पे सिग्नेचर को थोड़ा टैप करके सेट करेंगे। ये हो गया। अब यहाँ पे आप देखिए invoice का जो पूरा फॉर्मेट है वो यहाँ पे मेरा डिज़ाइन हो गया। अब मैं इनको सिलेक्ट करके थोड़ा डिज़ाइन चेंज करूँगा। तो मैंने यहाँ पे invoice को सिलेक्ट किया, फिर इसका एक फॉन्ट ले लेंगे यहाँ से। आप कोई भी फॉन्ट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक फॉन्ट ले लूँगा, फिर इसको बोल्ड करेंगे और साइज़ को इसको थोड़ा इंक्रीज़ करेंगे। ये हो गया। अब यहाँ पे नीचे जो टेक्स्ट है इनको भी सिलेक्ट करेंगे, इनको भी बोल्ड करेंगे और फॉन्ट साइज़ को थोड़ा इंक्रीज़ कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए डेट नीचे आ गया, तो इसको क्लिक करके बैक स्पेस देके इसको एडजस्ट करेंगे। बाकी सारे जो है इनको भी थोड़ा इरेज करके इनको एडजस्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे नीचे वाला जो लाइन है इसको भी सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद सबसे पहले इसका फॉन्ट साइज़ को बढ़ाएंगे, फिर इसको बोल्ड कर देंगे और फिर इनको थोड़ा एडजस्ट करेंगे। ठीक है, ये देखिए हो गया। अब मैं यहाँ पे नीचे जो टेबल है इसके ऊपर काम करूँगा, तो इसको सिलेक्ट करेंगे। क्लिक करने के साथ ही टेबल सिलेक्ट होता है। फिर आपको जाना होगा डिज़ाइन टैब और यहाँ पे देखिए बहुत सारे टेबल स्टाइल आपको मिलेंगे। तो यहाँ से कोई भी टेबल स्टाइल आप अप्लाई कर सकते हो, जिसमें भी क्लिक करेंगे वो यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। फिर मैं यहाँ पे टेबल का जो हेडिंग है उसको सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं जाऊँगा लेआउट टैब में और यहाँ से देखिए अलाइनमेंट जो है मिडिल अलाइनमेंट में क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे अलाइनमेंट जो है वो मिडिल हो गया। वैसे ही टोटल को सिलेक्ट करेंगे और इसको करेंगे राइट और लास्ट में रुपीज़ इनवर्ड को सिलेक्ट करेंगे और इसको करेंगे लेफ्ट मिडिल। तो ये मैंने इसको क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए अलाइनमेंट सेट हो गया है। अभी पूरा टेबल को सिलेक्ट करके इसका साइज़ को इंक्रीज़ करेंगे थोड़ा, होम टैब में जाएंगे और यहाँ से देखिए साइज़ ऑप्शन है जहाँ पे क्लिक करके आप साइज़ को चेंज कर सकते हैं और इसको एक बार क्लिक करके बोल्ड कर देंगे। ये हो गया बोल्ड। अभी इसका एक फॉन्ट स्टाइल को चेंज करेंगे। फॉन्ट स्टाइल बॉक्स में जाएंगे और यहाँ से आपको जो पसंद हो वो फॉन्ट स्टाइल आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। फिर पेज के नीचे आएंगे और यहाँ पे terms and condition and signature को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम जाएंगे फॉन्ट बॉक्स में और यहाँ से कोई भी फॉन्ट स्टाइल आप ले सकते हो। मैंने यहाँ पे एक फॉन्ट स्टाइल ले लिया, फिर इसको बोल्ड करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे अप्लाई हो गया है।
और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरा ऑलमोस्ट बिलिंग का जो पूरा फॉर्मेट है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। मैं यहाँ पे आप सभी को थोड़ा जूम आउट करके दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने इसको थोड़ा छोटा किया, ये देखिए मेरा बिलिंग का पूरा पोर्शन यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे नीचे का जो पोर्शन है यहाँ पे एक शेप मैं अप्लाई करूँगा। इसके लिए मैं जाऊँगा इंसर्ट टैब और यहाँ से शेप में जाके क्लिक करना है और यहाँ से रेक्टेंगल को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद ठीक यहाँ से एकदम नीचे तक हम रेक्टेंगल को ड्रॉ करेंगे। ये मैंने इसको ड्रॉ किया। फिर मैं फॉर्मेट टैब से मोर बटन में जाके क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद एक शेप का स्टाइल यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा। इसके बाद इसका जो आउटलाइन है मतलब कि विड्थ, इसको थोड़ा कम कर लूँगा शेप आउटलाइन से। ठीक है, ये मैंने इसको थोड़ा कम कर लिया। अभी शेप फिल जो ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करके नो फिल में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही देखिए ये शेप जो है वो ट्रांसपेरेंट हो गया, मतलब कि एक बॉर्डर की तरह यहाँ पे अप्लाई हो गया। और ये अप्लाई होने के साथ ही देखिए मेरा invoice का जो पार्ट है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब मैं यहाँ पे सबसे ऊपर जो मैंने टेक्स्ट बॉक्स लिया था जहाँ पे मैंने कंपनी का नाम लिखा है उसको सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं जाऊँगा फॉर्मेट टैब और फॉर्मेट टैब से एक शेप स्टाइल अप्लाई कर दूंगा। तो ये काफ़ी अच्छा लगेगा। देखिए अब मैं यहाँ पे बीच में जो टेबल है इसको थोड़ा एडजस्ट करूँगा। तो यहाँ पे देखिए सीरियल नंबर को थोड़ा छोटा करते हैं, डिस्क्रिप्शन को थोड़ा बड़ा करेंगे, क्वांटिटी को थोड़ा छोटा रखते हैं और थोड़ा और थोड़ा बड़ा कर देंगे। और यहाँ पे बाकी सारे देखिए ठीक है। अभी यहाँ पे इसको थोड़ा जूम आउट करते हैं और ये देखिए ये मेरा पूरा यहाँ पे काम कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे मेरा invoice का मैं एक बैक कलर अप्लाई करूँगा। इसके लिए मैं जाऊँगा page layout tab. Page layout tab में जाने के बाद हम क्लिक करेंगे पेज कलर ऑप्शन में। मैं यहाँ पे ये वाला कलर को सिलेक्ट कर रहा हूँ। आप कोई भी कलर यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो जो आपको पसंद हो। तो ये देखिए मेरा यहाँ पे invoice पूरा रेडी हो गया है। तो ये था पूरा प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप Microsoft Word में बिल या फिर invoice बना सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.